हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों मैं doctor Ramandeep treatment explain channel में आपका स्वागत करता हूं। आज मैं आपके साथ कुछ ऐसा डिस्कस करने जा रहा हूं जो आज के प्रेजेंट टाइम में और साथ ही साथ फ्यूचर में आपकी हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है और कई बार ये बहुत ही ज़्यादा निगलेक्ट की जाने वाला पॉइंट भी होता है। तो वो है pedal edema, यानी कि पैरों की सूजन। पैरों की सूजन मेल्स और फीमेल्स दोनों में अलग अलग कारणों से हो सकती है और इसके इतने सारे कारण हैं कि डॉक्टर भी जब आपको डायग्नोस करता है तो उसको भी बहुत से टेस्ट और बहुत से एग्जामिनेशंस करने पड़ते हैं इसका रीज़न फाइंड आउट करने के लिए। तो आज की वीडियो आपके इस प्रॉब्लम को डिटेल से समझने के लिए है कि ये कौन से कारणों से आपकी बॉडी में हो सकता है और कौन से जो फ्यूचर के जो प्रॉब्लम्स है इसको ये डिनोट करता है। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं pedal edema के बारे में जानना और साथ ही साथ मैं आज आपको बताऊंगा कि अगर आपकी एज में एज फैक्टर के हिसाब से कब pedal edema आ रहा है और कब ये ज़्यादा खतरनाक हो सकता है आपके लिए। तो आइए दोस्तों देर ना करते हुए शुरू करते हैं आज की वीडियो। शुरू करने से पहले मैं हमेशा की तरह रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और साथ ही साथ इस बेल आइकन को भी दबा दीजिए जिससे कि हमारे चैनल की नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाए। पहले तो ये समझ लें कि जो पैरों की सूजन है यानी कि pedal edema है, ये होता क्या है। जब भी किसी पेशेंट के पैरों में, ankle joint में और legs में swelling हो तो हम इसको pedal edema या फिर यूं कहें पैरों की सूजन कह देते हैं। इसके बहुत से कारण हो सकते हैं, या ये इनएक्टिविटी यानी कि कम एक्सरसाइज या कम चलने फिरने के कारण भी हो सकता है और साथ ही साथ कई बार ये अंडरलाइन मेडिकल कंडीशंस जैसे कि लिवर, किडनी और ऐसी प्रॉब्लम्स के, हार्ट की प्रॉब्लम्स के कारण पैरों में जो swelling हो सकती है। Pedal edema के बेसिकली दो टाइप्स होते हैं, एक होता है pitting EDEMA और दूसरा होता है non pitting edema. Pitting edema से मतलब ये है कि जब आप अपने पैरों को प्रेस करके देखते हो तो वहां पे अगर एक गड्ढा सा बना रह जाए तो इसको pitting EDEMA कहते हैं और साथ ही साथ अगर वहां पे गड्ढा ना पड़े तो इसको Nonpitting EDEMA कहते हैं। Pedal edema ज़्यादातर प्रेग्नेंट लेडीज और older पेशेंट्स जिनकी उम्र ज़्यादा है उनमें ये देखने में कॉमन मिलता है क्योंकि उनकी जो एक्टिविटी होती है वो नॉर्मल रूटीन के मुकाबले कम होती है। पर कई और मेडिकल कंडीशंस हैं जिसको मैं आपको समझाना चाहता हूं जिसके कारण pedal edema हो सकता है और ये फ्यूचर की प्रॉब्लम्स का एक इंडिकेटर हो सकता है। तो आइए जानते हैं कि वो और कौन-कौन सी मेडिकल कंडीशंस हो सकती हैं जिसके कारण आपके पैरों में सूजन हो सकती है। और यहाँ पे मैं आपको स्पेसिफाई करूंगा कि मैं आपको एज के साथ भी उसको कोरिलेट करके बताऊंगा कि किस उम्र में pedal edema का क्या कारण हो सकता है। पहले बात करते हैं कि pedal edema एक जनरल पॉपुलेशन में ज़्यादातर क्या कारण होते हैं। ज़्यादातर वो लोग जिनका काम बहुत टाइम तक बैठे रहना होता है, जैसे कि ड्राइवर्स या फिर ऑफिस में वर्क करने वाले, और जो ओबीज हैं उनकी जो सर्कुलेशन है बॉडी की वो नॉर्मलाइज नहीं रहती, जिसके कारण जो उनके Legs से जो ब्लड फ्लो है वो पूरी बॉडी में डिस्ट्रीब्यूट नहीं होता और वहाँ पे धीरे धीरे edema होने लगता है, वहाँ पे सूजन होने लगती है। ये केसेस आपको उस पेशेंट की हिस्ट्री लेने से पता चलता है कि वो पेशेंट कितना टाइम तक बैठता है, कितना टाइम तक उसको वो इनएक्टिविटी रहती है। ओल्ड एज पेशेंट्स में भी कई बार जो swelling का कारण है वो ज़्यादातर बैठे रहना होता है। इसका जो ट्रीटमेंट है वो बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। हम उस पेशेंट को कहेंगे कि भी आप अपना सॉल्ट इंटेक यानी कि नमक की मात्रा कम कर दीजिए और साथ ही साथ अपने Legs को एलिवेट करके ही लेटिए और इससे इनकी कंडीशन जो है मेडिकल कंडीशन वो बिल्कुल ठीक हो जाती है। तो ये है एक सिंपल बात जिस जो कि कॉमनली पेशेंट्स में देखने को मिलती है, जिनके कारण उनके पैरों में edema होता है। अब चलते हैं एक ऐसी मेडिकल कंडीशन जिसके कारण भी आपके पैरों में सूजन हो सकती है, वो होती है रीनल की डिजीज, kidney disease. जब kidney disease किसी को हो तो उसके कारण आपकी बॉडी में जो है वो वाटर है वो क्लियर आउट नहीं होता और ये एक्सेस फ्लूइड जो होता है वो आपके फेस पे और आपके पैरों में जाके इकट्ठा होने लगता है। ऐसे पेशेंट देखने में बहुत मोटे से लगते हैं, उनका फेस जो है वो फूला हुआ लगता है और उनके पैरों में जो सूजन हो जाती है और ये सूजन कई बार उनके घुटनों तक आती है। इसको रूल आउट करने का सिंपल सा तरीका है कि पेशेंट की हिस्ट्री ली जाए। इसमें पेशेंट को सांस फूलने की प्रॉब्लम भी होती है और साथ ही साथ पेशेंट का यूरिन आउटपुट है वो बहुत कम होता है। और अगर आप इसको मेडिकली डायग्नोस करना चाहो तो आप रीनल फंक्शन टेस्ट यानी कि किडनी फंक्शन टेस्ट को करके पता कर सकते हो कि उसकी किडनीज जो हैं वो प्रॉपर तरीके से काम कर रही हैं या नहीं कर रही। ऐसी प्रॉब्लम ज्यादातर ओल्ड एज पेशेंट्स में और मिडिल एज पेशेंट्स में होती हैं। इसके साथ साथ उनको कोई और मेडिकल कंडीशंस भी होती हैं जैसे कि ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम और साथ ही साथ कोई और जैसे डायबिटीज की प्रॉब्लम भी होती है जिसके कारण उनको किडनी की प्रॉब्लम होती है। अब चलते हैं तीसरे कारण की तरफ कि अगर ये pedal edema हमें सिर्फ लेडीज में देखने को मिले तो क्या हो सकता है। तो ऐसी कंडीशन जैसे कि pregnancy और कई बार हाइपोथायरॉयडिज्म। हाइपोथायरॉयडिज्म ज्यादातर मेल्स में भी होता है और फीमेल्स में भी, पर इसकी प्रीडोमिनेंस जो है वो फीमेल्स यानी कि लेडीज में ज्यादा होती है, इसीलिए हाइपोथायरॉयडिज्म को भी कंसिडर करना पड़ता है मिडिल एज और ओल्ड एज पेशेंट्स में जो कि लेडीज हैं। फीमेल पेशेंट्स में हमें उनका थायराइड प्रोफाइल करवा लेना चाहिए जिससे पता चल जाता है कि भी पेशेंट को कहीं थायराइड की प्रॉब्लम तो नहीं है। ये भी pedal edema का एक मेन कारण होता है। हार्ट डिजीजेस जो है इसके बाद जो है वो बहुत बड़ा कारण आता है। जिन पेशेंट्स को जो हार्ट की प्रॉब्लम है, जिनको ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम है, उन पेशेंट्स में हमें pedal edema देखने को मिलता है।
ये कई बार पहला साइन होता है जब किसी पेशेंट के हार्ट का फेल होने का सिम्टम आता है, यानी कि अभी हार्ट ने अपना काम करना कम किया हो तो पेडल एडिमा का साइन उनमें आता है। ऐसे पेशेंट्स जिनका ब्लड प्रेशर अभी-अभी बढ़ना शुरू हुआ हो और साथ ही साथ उनकी सांस फूलती हो, इन पेशेंट्स का जो अगर हम डाइट मॉडिफिकेशन और लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन कर लें तो उनका पेडल एडिमा बहुत आसानी से कम किया जा सकता है। ये हमें मिडिल एज और ओल्ड एज पेशेंट्स में देखने को मिलता है। अगर बच्चों में प्रॉब्लम आए कि उनके पैरों में सूजन है तो ये एक बहुत बड़ा कारण होता है माल न्यूट्रिशन का, यानी कि उनके बॉडी में विटामिन्स की कमी का और प्रोटीन्स की कमी का। उनकी बॉडी ज़्यादातर ऐसे बच्चे जो हैं वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर दिखते हैं, पर उनका पेट और पैर फूले हुए होते हैं। एक मेडिकल कंडीशन है प्रोटीन एनर्जी माल न्यूट्रिशन। ऐसी कंडीशन में पेशेंट के पैर जो हैं वो बहुत सूज जाते हैं। इन पेशेंट्स को अक्सर प्रोटीन की कमी रहती है और साथ ही साथ उनको जो है वो ब्लड की भी कमी रहती है, यानी कि वो आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया से भी पीड़ित होते हैं। इन पेशेंट्स का इलाज करना बहुत ही ज़्यादा सिंपल होता है। एक बार डायग्नोस कर लिया जाए तो इन पेशेंट्स को प्रोटीन्स की सप्लाई करके और अच्छी न्यूट्रिशियस डाइट देने के बाद पेशेंट का जो edema है, बच्चों का जो edema है, वो ठीक हो जाता है। अब बात करते हैं कि कैसे हम पेडल edema को और इन्वेस्टिगेशंस के साथ कोरिलेट करते हैं। जिन मेरे दोस्तों का लगातार पेडल edema पैरों में सूजन रह रही है, उन पेशेंट्स को अपना ब्लड प्रेशर जरूर मॉनिटर करवा लेना चाहिए, क्योंकि इससे पता चल जाता है कि भी पेशेंट का ब्लड प्रेशर तो नहीं कारण है उनके पैरों की सूजन में। और उन पेशेंट्स को अपना रीनल फंक्शन टेस्ट और साथ ही साथ अपना थायराइड प्रोफाइल भी जरूर करवा लेना चाहिए, जिससे कि पता चल जाता है कि कोई और अंडरलाइन मेडिकल कंडीशन तो नहीं है जिसके कारण उनके पैरों में सूजन आ रही है। पैरों की सूजन एक सिंपल सिम्टम है जो कि और बहुत सी बीमारियों में मिलता है, पर हमें इसको बिल्कुल निगलेक्ट नहीं करना चाहिए। ये इतना इंपॉर्टेंट है कि कई बार इससे बहुत से मेजर डायग्नोसिस बनाए जा सकते हैं। ये एक मैं अपनी डॉक्टर की नज़र से आपको बता रहा हूं। कई बार कुछ लोगों को ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल बात लगती है, पर इसको जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। इसी कॉन्सेप्ट को क्लियर करने के लिए ही मैंने आज की ये वीडियो बनाई है। अगर पैरों के edema के बारे में आपको कोई और क्वेश्चन पूछना है, कुछ और बातें पूछनी है, तो बेहिचक आप हमारे कमेंट बॉक्स में आप जरूर इसको लिखें, इससे कि भी मैं आपको सिखा सकूं कि पैरों की edema का हम और क्या डायग्नोस कर सकते हैं। ये एक जो है वो बहुत ही ज़्यादा ब्रीफ वीडियो थी पैरों के edema के बारे में। इसके बारे में और बहुत सी डिटेल्स हो सकती हैं और बहुत सी मेडिकल कंडीशंस हो सकती हैं, जैसे कि अगर किसी के यूनिलेटरल pedal edema है, यानी कि एक टांग में edema है, एक पैर में सूजन है, तो उसका डायग्नोसिस और होता है। अगर दोनों साइड्स में, दोनों legs में अगर edema हो रहा है तो उसके जो डायग्नोसिस हैं वो और डिफर होते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट डायग्नोसिस जो है, जो सिम्टम है, वो हमें मिस नहीं करना चाहिए। अगर आपको ऐसी कोई फीलिंग हो रही है कि आपको पैरों में सूजन है तो इसको आप अपने डॉक्टर के साथ ज़रूर शेयर कीजिए, जिससे कि आपका और अच्छे से मेडिकल चेकअप हो सके। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं इस वीडियो से आपको बहुत ही ज़्यादा फायदा हुआ होगा। अगर आपको ये वीडियो कहीं से भी इंफॉर्मेटिव लगी, कहीं से भी फायदेमंद लगी, तो प्लीज़ इस लाइक बटन को जरूर दबा के जाइए और साथ ही साथ इसको अपने और दोस्तों और ग्रुप्स में जरूर शेयर कीजिए, जिससे कि ये इंफॉर्मेशन उनके तक भी पहुंच सके, जिससे कि उनको भी इस बात का फायदा हो सके। तो अगली वीडियो तक के लिए दोस्तों नमस्कार।